चीन के फाइटर जैट के चीथले उड़ जाएंगे रूस के लड़ा को विमान हवा में ही धेर हो जाएंगे क्योंकि आ गया है आस्मान का सिकंदर नाम है राफेल वही राफेल जिसकी गर्जना सुनकर दुश्मन तहल उठता है फ्रांस ने अपने इस बाहुबली का अपग्रेड वर्जन लाउंच कर दिया है जी हाँ सही सुना अपने रूस यूक्रेन का युद्ध हो या साउट चाइना सीम जंगी हल चल दुनिया के कई ताकतवर देश इस वक्त जंग की आग में कूदने को तैयार है हर कोई अपनी धनसक हवाई हतियार जो पलक छपकते ही दुश्मन को राख करने का दम खम रखते हूं देख लीजिए आस्मान का ये वही योद्धा है जंग का ये सूर्मा है जिसका लोहा आज पूरी दुनिया मानती है राफेल का अफग्रेड वर्जन F4.5 फ्रांसेजी वाईू सेना में शामिल हो चुका है फ्रांस की अवियेशन कमपनी दस ओड ने राफेल के नए वर्जन को लौँच किया है ये वीडियो फ्रांस की ऐर फोर्स की ओर से जारी किया गया है जिसमें राफेल नए आफ़तार में दिखाई दे रहा है जो पहले से कहीं ज़्यादा ताकतवर और एडवांस फाइटर जेट है राफेल फाइटर जेट के अगर ताकत और खासियत की बात करें तो इसकी सबसे बड़ी खासियत है उसका अपग्रेड रडार सिस्टम नया राफेल डवल इंजन से लैस है य अबले SM Hammer Missile लगा सकते हैं साथ ही इसमें छे अलग अलग तरह की Missile भी लगा सकते हैं राफेल की नया वर्जन से परमाणू हत्यार भी तागा जा सकता है राफेल की अपग्रेड वर्जन F4.1 में इंफ्रारेड सर्च एंड ट्रेक सिस्टम भी लगाया गया है जो दुश्म मौजुदा समय में नैटो देशों में फिनलेंड शामिल हो रहा है जिसको लेकर रूस तम तमाया हुआ है क्योंकि फिनलेंड की सीमा उससे सटी हुई है इसके साथी राफेल की नय वर्जन के फ्रांस एर फोर्स में शामिल होने से नैटो देशों की ताकत भी बढ़ रही ह रूस के पास लड़ाको विमानों की सबसे बड़ी फ्लीट है जिसका नाम है सुखोई S-27 रूस के पास आसमान का घातक फाइटर जैट सुखोई S-U-35 भी है जिसना यूक्रेन में कोहरा मचा रखा है हाला कि फ्रांस का राफेल का नया वर्जन F-4.1 सुखोई S-21 से भारी और जादा ताकतवर है वही बाहुवली फाइटर जैट राफेल के भारती बायु सेना में शामिल होने से भी ताकत बढ़ चुकी है फ्रांस से भारत ने 36 राफेल लड़ा को विमान खरीदे हैं हाला कि तकनी की तौर पर भारत में अभी 35 राफेल ही पहुँचे हैं और एक फ्रांस में ही मौजूद है जिसकी टेस्टिंग पर काम चल रहा है